मतलब मार्केट अगर नीचे की तरफ जाता है, let's say कि 20,600 हो गया, अब यहाँ पे देखो अगर मार्केट, ये लाइन दिख रहा है आपको, देखो यहाँ पे ये लाइन नीचे है, अभी देखो ये लाइन को ऊपर कर दिया। अगर मार्केट 20,600 यहाँ पे, यहाँ पे कहीं पे आ जाता है तो मैं ज्यादा लॉस नहीं करने वाला, because मेरा यहाँ पे एक बाई सिग्नल था जिसने मेरा लॉस को प्रोटेक्ट कर दिया। नमस्कार दोस्तों, welcome to LTI learn to invest. Nifty हो चाहे banknifty हो, दोनों ने आज नया रिकॉर्ड हाई बना चुका है और सवाल ये है कि आगे बाजार क्या जाएगा। जी हाँ, सवाल तो यही है और यही सवाल ट्रेडर्स के माइंड पे हर दिन चलता है कि कल क्या होगा या फिर आज अभी एक घंटे बाद क्या होगा। और इसे हम लोग प्रेडिक्शन भी कहते हैं और टेक्निकल एनालिसिस करने के बाद थोड़ा अपडेट भी मिल जाता है और based on that majority of the traders क्या कहते हैं, ट्रेड लेते हैं, चाहे कॉल हो चाहे पुट हो। और रिस्क मैनेजमेंट के नाम पे हम लोग ने सिर्फ स्टॉप लॉस ही यूज किया है या फिर हेज पोजीशन, जहां पे हम लोगों ने क्या किया, कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन दोनों को बाय करके बैठे। बट दोनों में हमने देखा होगा, और रिपोर्ट तो कह रहा है सेबी का ऑलरेडी कि 90% ट्रेडर्स तो लॉस पे ही है, तो फिर प्रॉफिट बनाए तो बनाए कैसे या फिर बना कौन रहा है ना। अगर एसएल से अगर काम नहीं बनता, हेज पोजीशन में अगर काम नहीं बनता, तो एग्जैक्टली जो रिस्क मैनेजमेंट है, जो टर्म रिस्क मैनेजमेंट का हम लोग बात करें तो वो बनाते कैसे, तो उसके लिए जनरली दोस्तों आप लोगों को स्ट्रेटेजीज यूज करना पड़ेगा। और मैंने ऑलरेडी एक वीडियो जो एडवांस लेवल का तो नहीं कहूंगा, बट जो बेसिक इंट्रोडक्टरी वीडियो है स्ट्रेटेजीज कैसे क्रिएट करते हैं, वो ऑलरेडी यूट्यूब पे मैंने पब्लिश कर दिया। तो अगर आप फॉलो नहीं करते तो जरूर इस वीडियो को एक बार देख लीजिएगा, राइट। और इस वीडियो के अंदर हम लोगों ने कैसे payoff charts को यूज करें, कैसे कॉम्बिनेशन करें, वो हम लोगों ने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दिया है। आज इसी का पार्ट 2 है, इस वीडियो का पार्ट 2 हम लोग बना रहे हैं। तो सबसे पहले दोस्तों नमस्कार वंस अगेन, और वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। टेलीग्राम चैनल, ट्विटर, इंस्टाग्राम, ये सारे लिंक्स वीडियो डिस्क्रिप्शन आपको मिल जाएंगे, आप फॉलो कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल पर भी आपको मार्केट अपडेट्स जनरली हम लोग यहाँ पे पोस्ट करते हैं, तो आप इसको भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं option strategies का। तो आप चाहे तो अपस्टॉक के प्लेटफॉर्म को भी यूज कर सकते हैं, या फिर चाहे तो अपस्टॉक के प्लेटफॉर्म साथ साथ सेंसिबल के प्लेटफॉर्म को कंबाइन कर सकते हैं, या फिर जीरोधा के साथ अकाउंट ओपन करने के बाद आप सेंसिबल अकाउंट डायरेक्टली आपको फ्री मिल जाता है, तो वहां पर भी आप यूज कर सकते हैं, राइट। Now link दोनों के दोनों, अ, जो ब्रोकर्स हैं उनके लिंक हम लोग नीचे दे दिया वीडियो डिस्क्रिप्शन में, आप चाहे तो अकाउंट ओपन कर सकते हैं। Now coming back to the strategies, अगर आप देखोगे यहाँ पे कुछ रेडीमेड स्ट्रेटेजीज आपको अपस्टॉक दे देता है और कुछ रेडीमेड स्ट्रेटेजीज, अ, आपको यहाँ पे सेंसिबल भी दे देता है। अपस्टॉक के मोबाइल एप्लीकेशन में आपको रेडीमेड स्ट्रेटेजीज मिल जाते हैं अगर आप न्यूट्रल हो, बुलिश हो, based on this 3 category, right. यहाँ पे आपको दिख रहा है, अगर आप बुलिश हो तो ये सारे कॉम्बिनेशन कर सकते हैं, अगर आप बेरिश हो तो क्लिक करेंगे तो और कुछ आएंगे। न्यूट्रल है यानी कि नॉन डायरेक्शनल अगर है, आप न्यूट्रल स्टैंड लेके चले तो भी आप वहां पे भी कॉम्बिनेशन ऑफ ट्रेड स्ट्रेटेजीज बना सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप न्यूट्रल पे क्लिक कर रहे हैं तो आप यहाँ पे आयरन बटरफ्लाई या फिर आप शॉर्ट ट्रायंगल बना सकते हैं, आयरन शॉर्ट आयरन कॉन्डर बना सकते हैं, डबल प्लेटू या फिर कहूँगा बैटमैन भी आप बना सकते हो। तो काफी सारे सुनने में तो काफी रोमांटिक वाला रोमांटिक नहीं कहूँगा बट काफ़ी इंटरेस्टिंग वाला यहाँ पे स्ट्रेटेजीज नाम दे देते हैं इन लोग। बट इसका बेसिक जो वर्जन है वो मैं पहले आज आप लोग के साथ क्लियर कर लेता हूँ। इन द मीन टाइम वीडियो को अगर आप देख रहे हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा कैसा लगा, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। सबसे पहले लेते हैं nifty का, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे हम लोगों ने इंडेक्स सिलेक्ट किया और इसका आप एक्सपायरी यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो बिल्ड कस्टम स्ट्रेटेजी, हम लोग अपना खुद का स्ट्रेटेजी बनाएंगे। तो पिछले वीडियो पे मैंने बात किया था कि स्ट्रेटेजी बनाने का सबसे पहला जो, जो आइडियोलॉजी यूज होना चाहिए वो है सपोर्ट, राइट, और रेजिस्टेंस। ये मेन है। सपोर्ट रेजिस्टेंस के बेसिस पे हम लोग स्ट्राइक प्राइस को सिलेक्ट करेंगे। तो how to select a strike price, इसके ऊपर भी हम लोगों ने एक वीडियो ऑलरेडी यूट्यूब पे बना दिया है, तो प्लीज एक बार उसे भी देख लीजिएगा। चलिए एक बार इसको बनाने से पहले हम लोग थोड़ा सा चार्ट एनालिसिस कर लेते हैं। Coming back to the Upstox platform, यहाँ पे देखते हैं nifty का आज का चार्ट देख लेते हैं। एक घंटे के चार्ट ही देख लेता हूँ। और यहाँ पे देखो कि सपोर्ट का अगर बात करूं तो दूर दूर तक सपोर्ट नीचे में तो यहीं पर, यहाँ पर सपोर्ट, यानी कि 19,000 से भी नीचे सपोर्ट आपको दिख रहा है, but will not be going that far. हम लोग थोड़ा स्पॉन्टेनियस सपोर्ट का अगर बात करूं तो मोस्ट प्रोबेबली 20,800 के जोन पे एक स्ट्रॉन्ग ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप है, सपोर्ट है। फॉलोड बाय 21,000 पे, जिसको बाजार ने आज पार किया, 21,006 तक हाई लगा, उसके बाद नीचे गिर गया, ठीक है कोई बात नहीं है। बट उसके बाद रेजिस्टेंस का बात करें 21,000 के ऊपर 21,200 और 300 के जोन पे एक और रेजिस्टेंस लेवल है। So you can follow the open interest buildup also. अगर आप टेक्निकल एनालिसिस करके नहीं ले रहे हो तो आप ऑप्शन डेटा को देख के भी आप सपोर्ट रेजिस्टेंस प्लॉट कर पाओगे। तो मैं एक बेसिक और जेनरिक आइडिया ले लेता हूं कि 20,800 के आसपास मेरा सपोर्ट है, 21,000 पे मेरा मिड जोन पे फिलहाल बिकॉज मार्केट बंद है, 20,969 आपको दिख रहा है, और 20,100 या 200 के जोन पे एक और रेजिस्टेंस लेवल है, यानी कि 200 पॉइंट नीचे 200 पॉइंट ऊपर, और मेरा मिड लेवल ये रहेगा। तो 21,000 अगर हमारा मिड पॉइंट है तो 20,800 हमारा माइनस टू है और 21,200 हमारा प्लस टू हो जाएगा। This is the basic concept. Now let's talk about the strategies कैसे बनाएंगे। ऑप्शंस में आ जाते हैं और यहाँ पे आप देखिएगा स्ट्राइक प्राइस 14 दिसंबर या फिर आप चाहो तो मंथली सीरीज 28 दिसंबर भी ले लो, ठीक है। यहाँ पर जो स्पॉट प्राइस दिख रहा है वो आपका ये गलत है, this is not correct. I don't know why Sensibull has some issue with maybe, but आपका जो एक्चुअल स्पॉट प्राइस होगा वो होगा यहाँ पे 20,950, 21,000, ये आपका एक्चुअल स्पॉट मनी है, ठीक है। तो जो भी यहाँ पे दिख रहा है उसको प्लीज इग्नोर कीजिएगा एक बार के लिए, बिकॉज आज वीडियो बना रहा हूँ, पता नहीं आज ही इसको खराब होना था। एनीवेज, तो आप चाहो तो अपस्टॉक के प्लेटफॉर्म को भी देख सकते हो फॉर रेफरेंस पर्पज, आपको यहाँ पे भी दिख जाएगा स्पॉट प्राइस करेक्ट कौन सा है, 20,950, 21,000। This is your perfect spot money. Let's create a strategy. क्या कहते हैं कि स्ट्रेटेजी ऐसा बनाना चाहिए कि 28 दिसंबर तक मार्केट क्या करने वाला है मुझे नहीं मालूम, ठीक है, और कैसा हो सकता है ये भी मालूम नहीं है, बट हमें एक प्रॉफिट बनाना है या फिर मिनिमम से मिनिमम रिस्क लेके हमें एक ट्रेड को होल्ड करना है या फिर स्ट्रेटेजी वाइज खेलना है। अब एडजस्टमेंट का बात मैं थर्ड वीडियो पे करूंगा जहां पे आप एडवांस लेवल पे एडजस्टमेंट भी करना सिखाऊंगा, बट पहले बेसिक खत्म कर लेते हैं, ठीक है। तो मान के चलो कि ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी वन थाउजेंड के लेवल पे हम लोगों ने मिड लिया। सो शॉर्ट स्ट्रैंगल अगर बनाते हैं कि मार्केट नीचे जाएगा ऊपर जाएगा, we do not know. So what we can do is you can sell 21,000 का आप यहाँ पे दोनों तरफ कॉल और पुट सेल कर दो। बट अगर मैं दोनों कॉल पुट सेल करता हूं इमेजिन करते हैं कि मैं इसको भी सेल करता हूं जिसका प्रीमियम, देखो एलटीपी मतलब प्रीमियम है, डेल्टा का हम लोग बाद में बात करेंगे, इसका प्रीमियम सॉरी दो सौ बावन है और this is your LTP for the call side, यानी कि राउंड ऑफ पे 100 पॉइंट्स का डिफरेंस है कॉल पुट पे। मतलब ये कॉम्बिनेशन मेरे लिए फायदेमंद बनता अगर मार्केट में दोनों के प्रीमियम ऑलमोस्ट सिमिलर होता, which is not in the case. Now forget the similarity, अगर थोड़ा सा ऊपर नीचे चले जाते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे अगर ये ले लेते हैं, सिमिलैरिटी का अगर बात करूं तो देखो ये अगर स्पॉट मनी है तो इसके नीचे 136 है, तो एटलीस्ट ये आपका 136 होना चाहिए, बट ये 252 पे, मतलब यहाँ पे मार्केट एस बिकॉज काफी लंबा बुल रन किया तो premium values are very high, call side के प्रीमियम वैल्यूज काफी हाई है और यहाँ पे हमारा जो एडवांटेज होगा अगर मार्केट नीचे गिरता है तो ऐसा theta decay करेंगे या फिर शॉर्ट करेंगे तो हमें पैसा बनेगा। बट क्या गारंटी कि मार्केट नीचे गिरेगा? मार्केट शायद अभी 21,500 तक भी जा सकता है, 22,000 भी जा सकता है, we can not say that, right. तो बेस्ड ऑन दैट हम एक स्ट्रेटजी बनाएंगे जहां पे हम एक लिमिट भी सेट करेंगे, ब्रेक इवन पॉइंट भी बनाएंगे। चलो थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करते हैं आपके साथ बात करते करते। तो हम लोग देखेंगे equal amount of strike price का जो प्रीमियम है उसको मैच करेंगे और डेल्टा को भी थोड़ा मैच करना पड़ेगा, ठीक है। नंबर वन, ट्वेंटी थाउजेंड, 21,000 हमारा मिड लाइन है, तो 20,950 का जो प्रीमियम है वो 136 पे है और 0.38 का इसका डेल्टा है, डेल्टा वैल्यू 0.38। अभी 0.38 का डेल्टा का बात करें तो 0.38 डेल्टा हमें यहां पे मिल रहा है, देखो दिख रहा है 0.38 डेल्टा और 134 का प्रीमियम है, तो ऑलमोस्ट सिमिलर मैचिंग पे है। तो हम लोग क्या करेंगे, शॉर्ट करेंगे। बट आप देखोगे ना ये 21,250 के लेवल पे और ये नाइन, 20,950 यानी कि स्पॉट प्राइस का लेवल से काफी ऊपर ये है, right, which is not bad but it is identically it is not the good also, ठीक है। अभी हम लोग ले लेते क्या है ना, हम इसको शॉर्ट करेंगे, कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा है, हम यहाँ पे शॉर्ट करेंगे, एक शॉर्ट डाल दिए और दूसरा शॉर्ट हम लोग यहाँ पे, यहाँ पे ऐड करेंगे। अब देखते हैं क्या होता है। Let's click on done. Simple सा ऑब्जर्वेशन करते हैं, पहले दोनों शॉर्ट बिल्ड किया। अब बोलोगे सर 1,30,000 का कैपिटल चाहिए ट्रेड करने के लिए, पर रुकिए इसको थोड़ा मार्जिन कम करेंगे। पहले हम लोग ब्रेक इवन समझते हैं। 20,679 से लेके 21,521 तक हमारा क्या है, ब्रेक इवन जोन है, यानी कि जब तक बाजार इसके रेंज के बीच में रहेगा तब तक हम प्रॉफिट बना सकते हैं एक्सपायरी तक, ठीक है। मैं नहीं कह रहा हूं कल ही बन जाएगा, एक्सपायरी तक, बिकॉज अगर आप ब्लू लाइन को देखोगे, हाँ ब्लू लाइन, ब्लू लाइन दिखा देता हूं, नीचे आ जाता हूं यहाँ पे, ये देखो, अब नीचे देखोगे ना यहाँ पे आपको एक ब्लू लाइन दिख रहा है, राइट, ये ब्लू लाइन दिख रहा है। This blue line basically tells you today's profit या फिर कल क्या होगा परसों क्या होगा, इसको ड्रैग करेंगे इस लाइन के हिसाब से, ठीक है। अभी देखो हम इसको एडजस्ट करते हैं, लेट्स डू दिस एडजस्टमेंट, शायद आप लोग को दिख रहा होगा, ठीक है। और उससे पहले मैं अपने आप को थोड़ा इधर शिफ्ट कर ताकि आप लोग और अच्छे से दिखे, ठीक है। अब यहाँ देखो ये जो टारगेट डेट है ना, टारगेट डेट को अगर मैं शिफ्ट करता हूँ लेट्स से कि एकदम लास्ट 28 दिसंबर ले आ जाता हूँ, तो फिर देखोगे ब्लू लाइन हट गया, बिकॉज तब हमारा जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो मूवमेंट था वो हट गया। बट लेट्स से कि मैं चाहता हूँ कि 22 तारीख यानी कि नेक्स्ट फ्राइडे तक क्या हो सकता है, तो आप देखोगे ना नेक्स्ट फ्राइडे तक भी हम लोग का जो ब्लू लाइन है वो देखो ऊपर आ गया, मतलब हम लोग प्रॉफिट पे है। और हर एक दिन कितना प्रॉफिट होगा based on this nifty का टारगेट आप मूव करोगे लेफ्ट या राइट पे आपको दिखेगा। राउंड ऑफ पे अगर कॉमन बात करें तो आप जब तक इस बॉक्स के अंदर हो जहां पे ग्रीन कलर का दिख रहा है, this is a profit zone, unless until blue line आपके नीचे यहां पे चल रहा है तो फिर आपको एक्सपायरी तक का वेट करना पड़ेगा, ठीक, अलग बात हो जाएगा, तो थोड़ा एडवांस हो जाएगा, उसके बाद नहीं जाएंगे। तो ये एडजस्टमेंट के हिसाब से क्या है कि अगर मार्केट 20,000 let's say एकदम एंड डे पे आ जाता है और मार्केट एकदम लास्ट 28 दिसंबर को मार्केट क्या करता है एकदम यहां पे आ जाता है, बेसिकली let's say कि मार्केट आपका 21,500 हो जाता है, या फिर चलो मार्केट ट्वेंटी थ्री थाउजेंड हो जाता है, तो क्या होगा, अगर बाजार 23,000 हो जाएगा तो मेरा लॉस 77,000 या 73,000 हो जाएगा, यानी कि ह्यूज लॉस हो जाएगा। तो मेरा लॉस प्रोटेक्टेड नहीं है। लॉस प्रोटेक्टेड कहां तक है, जहां तक मेरा टारगेट है। Let's say कि 21,800 हो गया तो भी मेरा 13,000 का लॉस, तो मेरा लॉस प्रोटेक्शन है सिर्फ ये जोन तक, यहां तक मैं प्रोटेक्टेड हूं, यानी कि इस तरफ या फिर इस तरफ नीचे गिर जाए तो मेरा जो दोनों तरफ का दरवाजा है ना पूरा का पूरा ओपन है और मार्केट बैंड बजा सकता है अगर मार्केट नो हेवी मोमेंटम दे देता है, ठीक है। अभी इसको भी थोड़ा सा हमें टैपर करना पड़ेगा, मतलब थोड़ा सा नैरो करना पड़ेगा। चलो इसको कैसे करते हैं नैरो, अभी देखते हैं, यहाँ पे आप देख लो नैरो कैसे करेंगे, ऐड करेंगे और, और हम लोग क्या करेंगे, we want to add some, as because हमारा स्पॉट मनी से काफी दूर हो गया, स्पॉट मनी हमारा यहाँ पे, तो हमने इसको एटीएम पे सेल किया है और एक डीप ओटीएम पे सेल किया है, तो आप समझ ही गए होंगे कि मार्केट में यहाँ पे कॉम्बिनेशन में थोड़ा सा गड़बड़ी होगा। चलो थोड़ा नीचे करते हैं और let's try to buy an option which is close to the spot money. तो हम लोग 77 के पुट के प्रीमियम को बाय कर रहे हैं। आप देखो यहाँ पे हमने इसको मैनेज कर लिया, मतलब मार्केट अगर नीचे की तरफ जाता है, let's say कि 20,600 हो गया, अब यहाँ पे देखो अगर मार्केट, ये लाइन दिख रहा है आपको, देखो यहाँ पे ये लाइन नीचे है, अभी देखो ये लाइन को ऊपर कर दिया। अगर मार्केट 20,600 यहाँ पे, यहाँ पे कहीं पे आ जाता है तो मैं ज्यादा लॉस नहीं करने वाला, because मेरा यहाँ पे एक बाई सिग्नल था जिसने मेरा लॉस को प्रोटेक्ट कर दिया, समझ में आ गया। बट इस तरफ का दरवाजा अभी भी खुला है, मतलब मार्केट अगर 21,000, अ, let's say कि 500 के ऊपर चला जाता है तो मेरा लॉस होने के चांसेस और बढ़ जाएंगे। तो इसको भी प्रोटेक्ट करना है तो मैं इसको भी क्या करूंगा, मुझे यहाँ पे एक और बाय ऑप्शन लेना पड़ेगा। बट मेरा मन में ये डर है कि अगर आउट ऑफ मनी पे बाय करता हूं तो डेफिनेटली मार्केट का प्रीमियम जीरो होगा, because 21,500 बाजार जाए या ना जाए क्या पता। बट फिर भी फॉर टाइम बीइंग एडजस्टमेंट हम लोग ऐसा नहीं कि पकड़ के आप रख दोगे पूरे महीने तक, आपको जैसे जैसे मार्केट मूव करेगा आपको इसको सेल बाय करना पड़ेगा वापस, एडजस्टमेंट हम लोग उसे ही कहते हैं। तो फिलहाल के लिए for the timing let's buy this, क्या होता है देख लेते हैं। अगर मैं दूर का 21,500 का कॉल ऑप्शन को बाय करता हूं तो मैं क्या करता हूं, मेरा यहां के रिस्क को मैं मैनेज कर रहा हूं थोड़ा हद तक, राइट। अब देखोगे ना यहाँ पे लाइंस थोड़े हद तक मैनेज हो रहा है, 5,000 के आसपास का ही लॉस दिख रहा है, यानी कि ज्यादा लॉस मेरा नहीं हो रहा है। एटलीस्ट जो 77,000 के जो लॉस दिख रहे थे एटलीस्ट उससे 5,000 तो बेटर है। अब आ जाते हैं यहाँ पे, ये देखो, this will give an idea. वहां पे हमारा लॉस क्या था, अनलिमिटेड, राइट। अभी हमारा लॉस कितना हो गया 5800, और हमारे प्रॉफिट को हम लोगों ने एक फिगर दे दिया कि 6600 तक प्रॉफिट आएगा by the end of the expiry, अगर मार्केट टारगेट हिसाब से मूव करता है कि नहीं। इसका payoff charts आपको नीचे दिख ही रहा होगा। चलो अब यहाँ पे थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट आपको और करना पड़ेगा। अगर आप जैसे जैसे दिमाग, जैसे जैसे मार्केट आगे बढ़ेगा आपको दिमाग पे जोर डालना पड़ेगा और बेस्ड ऑन that आपको एक बाय जहां पे प्रॉफिट निकाल के दूसरा एडजस्टमेंट आपको एंट्री करना पड़ेगा। That's why you adjust, you keep on adjusting the market as on it moves. और पार्शियली मान के चलो अभी चार ट्रेड है यहाँ पर, राइट, तो मुझे इसमें शायद प्रॉफिट मिल रहा है और मार्केट ये हमारे फेवर में जा रहा है, मतलब मार्केट नीचे गिर रहा है एक्चुअली, तो मैं इस कॉल ऑप्शन के लॉस को निकाल दूंगा और थोड़ा सा नीचे और एक जाके मैं एक और कॉल बाय करूंगा ताकि मेरा पुट को मैं ट्रेल करता रहूं। जैसे मार्केट रिवर्स करने लगता है तो मैं पुट के जो प्रॉफिट थे उसको निकालूंगा, मैं भी ये सेल पोजीशन को निकाल के दूसरा एक और सेल डालूंगा और यहाँ पे दूसरा एक और बाय मार्जिन यूज करने के लिए डालूंगा। So we keep on adjusting as on the market moves, but obviously हर दिन एडजस्टमेंट तभी करेंगे जब बड़ा कोई मूव आता है, ठीक है। उसका एक अलग कैलकुलेशन होता है, एडजस्टमेंट कैसे करना चाहिए, तो हम लोग उसके ऊपर भी वीडियो बनाएंगे, तभी बनाऊंगा जब आप लोग कमेंट जरूर करेंगे। तो होपफुली यहां तक आपको बेसिक कंसेप्ट समझ में आ गया कैसे इस स्ट्रेटजी को यूज करेंगे। अब यहाँ पे दो तीन चीजें और मैं आपको दिखा दूंगा। Let's see the pay off table, ये काफी इंपॉर्टेंट, काफी क्रूशियल है। अब यहाँ पे एक बार थोड़ा नजर डालोगे ना तो आपको दिखेगा कि मार्केट अगर 21,800 पे है तो मेरा लॉस कितना होगा, एक्सपायरी तक मेरा लॉस कितना होगा। अगर मार्केट 21,650 पे तो मेरा लॉस कितना होगा, मेरा एक्सपायरी तक कितना लॉस हो सकता है। तो आप देखोगे ना ये 5,800 तक मैं इसको लिमिट कर दिया हूं। अगर मार्केट 21,950 तक भी जाता तो भी मेरा लॉस सिर्फ 5,800 तक ही होगा। तो ना एडवांटेज इसमें क्या है कि मेरा लॉस इज लिमिटेड, मतलब चाहे मार्केट you know हजार पॉइंट क्यों ना बढ़ जाए बट मेरा लॉस 5,800 पे ही लिमिट कर दिया हूं। ये सबसे बड़ा रिस्क मैनेजमेंट होता है। अब प्रॉफिट अगर जो हमारा है वो हमने यहाँ पे 6000 पे काउंट किया, अगर मान के चलो कि प्रॉफिट को थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं तो उसमें कितना अच्छा रहेगा। तो एडजस्टमेंट से पहले दो तीन चीजें और इंपॉर्टेंट जो आपको देखना है। Number one, risk to reward ratio आप जरूर देखेगा, बट उससे पहले प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट देखना। अगर यहाँ पे probability of profit below 50% के नीचे है, मतलब जैसे यहाँ पे 42% है, that means कि ये प्रॉफिट आने के चांसेस थोड़े से कमजोर है। We need to adjust it about at least 50 to 70 के जोन पे रहेगा तो मजा आ जाएगा। मतलब आपका ट्रेड में भले कम पैसा बने बट श्योरिटी ज्यादा है। हाँ, बट अगर आप चाहते हो कि नहीं मैं यहाँ पे थोड़ा एडवांस लेवल पे चले जाओगे आप, और आप डायरेक्शन के साथ जब प्रिडिक्शन करो कि मार्केट ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा और बेस्ड ऑन that आप इसके साथ एडजस्टमेंट खेलोगे ना, तो maybe you can go with 20 to 30% के जोन पर भी आप करोगे, बट आपको पता है कि नेक्स्ट स्टेप मेरा एडजस्टमेंट होगा, नेक्स्ट स्टेप पे मेरा एडजस्टमेंट होगा। बट अगर आप बिगिनर हो तो मैं रिकमेंड करूंगा एटलीस्ट 70% या फिर 60% के जोन तक कोशिश करो कि इस जोन के बीच में आए, ताकि थोड़ा बहुत आप नो मदद कर पाओ अपने आप को थोड़ा संतुष्टि दे सकोगे आप, बट कोशिश जरूर एडजस्टमेंट की तरफ आपको सीखना पड़ेगा, वो आपका एडवांस लेवल पे जाना ही पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं दोस्तों, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्टमेंट से पहले मैं थोड़ा सा और एडजस्टमेंट आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। अब इमेजिन करो कि मैं ये दूर का प्रीमियम नहीं बाय करता, ठीक है, तो लेट्स इग्नोर दिस, मैं नहीं बाय करता तो मेरा प्रॉफिट इतना था बट मेरा लॉस अनलिमिटेड था। तो मैं इसको थोड़ा सा नीचे, लेट्स से कि मैं उल्टा अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो मैं थोड़ा सेफ्टी खेलना चाहता हूँ, I want to buy this, right, मैं यहाँ पे बाय कर रहा हूँ। आप देखोगे ना मेरा यहाँ पे एडजस्टमेंट है 51% का प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है, बट फिर भी मेरा यहाँ पे 11,000 का लॉस है एक्सपायरी तक, तो एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मिनिमम अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मुझे इसका प्रॉफिट निकालना पड़ेगा और फिर वापस एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, एक सेल पोजीशन ऐड करना पड़ेगा, एक बाय पोजीशन ऐड करना पड़ेगा। सो धीरे धीरे करके आपको एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। इसी को आप थोड़ा सा क्या कीजिएगा, वेरिएशन करते रहिएगा और देखिएगा कहाँ पे आपका फिगर अच्छा बैठ रहा है, यानी कि जो सेटअप है जो कहाँ से आपका मैच हो रहा है और आपके सेटअप के साथ चल रहा है, अकॉर्डिंग टू दैट आप ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा। और बिना स्ट्रेटेजी का ट्रेड मतलब रिस्क मैनेजमेंट नहीं हुआ है। स्टॉप लॉस लगाने से या फिर हेज पोजीशन बनाने से रिस्क मैनेजमेंट नहीं होता। मैंने यहाँ पे सिर्फ आपको चार दिखाए, let's try to add some more. अभी डेल्टा के हिसाब से सपोर्ट रेजिस्टेंस का मैंने बात किया था, आपको पहले आपको वीडियो में याद होगा मैंने सपोर्ट और रेजिस्टेंस का बात किया। सपोर्ट पे मैंने 200 plus 200 minus for a weekly basis पे किया था, राइट, पूरा मंथली हिसाब से नहीं किया, सिर्फ वीकली बेसिस। वही चीज अगर आप मंथली करने जाओगे ना तो आपके लिए पूरा गेम डिफरेंट हो जाएगा। लेट्स एग्जाम्पल के तौर पे मैं क्लियर करता हूँ, वीकली बेसिस कर रहा हूँ तो ऑब्वियसली मैं दिसंबर एक्सपायर नहीं जाऊंगा, मैं 14 दिसंबर एक्सपायर लूंगा। और मैंने क्या बोला कि 200 point plus 200 point minus keeping 21,000 as a mid line. तो यह, ये हमारा स्पॉट मनी है, तो 21,000 को मिड लेंगे, यहाँ से माइनस 200 मतलब हमारे पास 800 का लेवल होगा, प्लस 200 मतलब ये लेवल पे होगा, ठीक है, 21,000 के लेवल से। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, आप देखो डेल्टा 0.45, 0.47 लगभग ये सिमिलैरिटी पे है। तो let's try to sell this options. अगर आप सेलिंग साइड में नहीं करना चाहते तो बाई साइड में भी कर सकते हो, बट जनरली सेल में ज्यादा बेहतर हो जाता है बिकॉज स्ट्रेटेजी क्रिएट सेल में अच्छा हो जाता है, डायरेक्शनल वाला या फिर नॉन डायरेक्शनल वाला, ठीक है। तो हम लोगों ने दोनों सेल किया यहाँ पे, एक 88 का प्रीमियम है, एक 93 का प्रीमियम है। थोड़ा नीचे बाय करते हैं, लेट्स से कि मैं यहाँ पे, आ, इसको मार्जिन यूज करना चाहता हूँ और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि मार्केट नीचे आएगा तो 800 के लेवल पे एक बाय कर रहा हूँ और यहाँ पे अगर ऊपर जाता तो 200 के लेवल बाय कर रहा हूँ। नाउ क्या हो रहा है आप देखो यहाँ पे क्लियरली, मेरे पास फंड्स रिक्वायरमेंट हालांकि दो सेल ऑप्शंस है फिर भी 54,000 का है, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट 40 पे है, बट मेरा प्रॉफिट हमारा ज्यादा है, लॉस हमारा कम है और पे ऑफ टेबल्स भी आपको अच्छा दिखेगा और जो आप, अ, पे ऑफ टेबल हटाकर पे ऑफ ग्राफ देखेंगे तो भी आपको अच्छे से दिखेगा। Look at this, this is a better option. Break even point यानी कि यहां से लेके यहां तक ब्रेक इवन है और एकदम टॉप नॉच जब बाजार रहेगा तो हमारे पास ज्यादा प्रॉफिट होने के चांसेस रहेंगे, यानी कि 5000 प्रॉफिट। उसके बाद प्रॉफिट निकालो, फिर एडजस्टमेंट करो और इसको ग्राफ को वापस आप इधर शिफ्ट करो या फिर इधर मार्केट जा रहा तो इधर शिफ्ट करो, अकॉर्डिंग दैट आप यहाँ पे इसको चेंजेस, इस तरह को चेंजेस आप करते रहोगे। तो ये एक बेसिक फंडामेंटल है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आया और समझ में नहीं आया तो सवाल पूछेगा, जो टॉपिक पे आपको समझ में नहीं आया, जो पॉइंट समझ में नहीं आया, प्लीज सवाल पूछिए ताकि मैं उसके ऊपर अलग से एक वीडियो बना सकूं आप लोगों के लिए। Thank you so much guys, और कमेंट जरूर कीजिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you and wish you guys all the best for tomorrow.